असलाम लेकुम स्टूजन्स उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खेरियत से होंगे मैं आपकी उर्दू की टीचर मिस्टिता सोलंगी आज हम सबक नंबर दो महनत की अजमत की बक्या बुलंख्वानी करेंगे सफ़र नंबर 21 से महनत शवाप पैशे है हज़त आदम अले सलाम हज़त अब्राहिम अले सलाम हज़त मुसा अले सलाम और मुतहर दूसरे पैश्टकारी जैसा महनत तलब पैशा अपनाया क sug उतने सारे जो हमारे Пैगमबर हैं उन लोगोंusi में कौने को मतलब जहां पर किसान बसते बगए कागाते हैं वही उन्होंने काम अपनाया हजरत दाउद अले हजरत दाउद अले सलाम जरे बिनाजर अजीरा बनाते थे खुद हमारे पाक नभी सलिल्लाहु अलेह वालही वालही वसल्म ने तिजारत की तिजारत मतलब जो समान हम लोग इन बॉक्स और एक्सपोर्ट जो करते हैं ना यहां से वहां उसको क्या करता है तिजारत करना कहते हैं हज़ुर्स अलेह सल्म ने तो दस्तकार को खुदा का दोस्त करार दिया है इन तमाम बरस गुजेदा हस्तियों ने महनत और काम को कभी आर नहीं समझा मतलब फरक नहीं समझा अगरचा महनत की अज्मत का असूल जिन्दकी के हर मैदान में कार फर्मान है लेकिन तालिम के मैदान में एक ताल्ब एल्म के लिए उसकी एहमियत दो चंद हो जाती है इस दोर की महनत अपने अनताईश के लिहाँस से ज्यादा बार आवार नहीं होती है जो तुल्बा अब्तदाई 12-14 साल खूब महनत करते हैं वो जिन्दगी भर उसकी बरकाट से फेजियाब होते हैं मैं जो तुलबा 12-14 साल इस महनत से खुब ज़्यादा महनत करते हैं वो जंदगी भर इनकी जो बरकात होती हैं बरकते वगारा उनसे नाजल होती हैं उनसे काम्याब होते हैं और जो कोई इस सुनेरे दोर में महनत से जी चुरा कर वक्ष जाया कर देता है मतलब जो कोई भी मतलब इस सुनेरे दोर में इस अच्छे दोर में महनत से जी चुराता है और अपना सारा टाइम जाया कर देता है वो उमर भर ठोकरे खाता है वो उमर भर क्या करता है ठोकरे मतलब वहां से वहां भटकता रहता है याद रखें कुछ बनने के लिए कुछ सुनना पड़ता है जिस तरह सोना भटी में तब कर कुंदन बनता है उसी तरह महनत भी आप से बहुत कुछ तलब करती है दोरे हादर में तहरीक याफ़ता हुमालिक पर एक नजर डालें अमरीका जापान जर्मनी चीन के पाशिंदों ने इल्म और हुनर सीखने में किसी दरजे में भी कोता ही नहीं की जिसका नतीजा ये निकला कि ना सिर्फ उनका मैयार जिन्दगी बुलंद हुआ बलके उनके शवरोज की महनत से मुल्क का वकार भी बुलंद हुआ दुनिया की सभी नामवाज शख्सिते मुँ में सोने का चमचा लेकर पैदा नहीं हुई थी बलके उनसे ये मकाम महनत और कोशिश से हासिल किया है काइदे अज़म मुहमद अली जिनाब बच्पन ही से महनत के आदी थे एक दफ़ा वो रात गए तक पर रहे थे के उनकी चच्ची की आँप खुल गई उन्होंने कहा मुहमद अली काफी देर हो चुकी है अब सो जाएं महमद अली ने जवाब दिया अगर में महनत नहीं करूंगा तो बड़ा आदमी कैसे बनूंगा और अल्ला ताले ने उनकी महनत का ये समर दिया ये फ़ल दिया के हमें उनकी महनत की वज़े से अजादी की नहमत मिली आज हमारा फर्द है के अपने लिए और आने वाली नस्तों की खुशहाली और इज़त वगार के लिए तिल लगा कर महनत करें उस्ताद मौतरम ने इमाम राजी जलाल अलदीन रोमी शेक सादी इमाम अबु हनीफा सरसेद एमद खान, शिबली नमानी, सरसेद सुलिमान नद्वी, अल्लाम अकबाल और बहुत सी दूसरी नामवार हस्तियों का जिकर भी किया जिनों ने सितारों पर कुमंदें डाली मेहनत की अजमत पर उनकी इस गुक्तपू से जाने दूसरे तुल्बा ने क्या तासुरात तासर लिया अलबाता मैंने पुक्ता इरादा कर लिया है कि वक्त साया नहीं करूंगा और मेहनत से कभी जी नहीं चुराऊंगा अमीद करती हूँ प्यारे बच्चों आपको सबक की बक्या बुलंखवानी अच्छे तरीके से आप लोगों ने मेरे साथ कर ली होगी आपको घर में भी इसकी बुलंखवानी करनी है रोद इसको पढ़ना है और मैं मिलूंगे आपसे अपनी नेक्स वीडियो में अपना बहुत सारा ख्याल रेखेगा अल्ला हाफिस